दोस्तो शेखावटी में पहाडियों पर स्थित कई ऐसे दुर्प वे मंदिर हैं जिनका इदिहास बेहद ही रोचक है एक ऐसा ही मंदिर सिकर जिले के खंडेला में अरावली की वादियों में वसा है जिसकी मानिता समय के साथ बढ़ती जा रही है सिकर में पहाडियों पर स्थित कई ऐसे दुर्प वे मंदिर हैं जिनका इतिहास बेहद ही रोचक है एक ऐसा ही मंदिर सिकर जिले के खंडेला में अरावली की वादियों में वसा है जिसकी मानिता समय के साथ बढ़ती जा रही है साथी छे सो फिट पूँचे पहाड परस्तित माचामुडा का मंदिर एक साथ चार देविया विराजमान है मंदिर में सार्थिय नवरात्री के समापन के दूर दराज से आए सरधालों ने माता के मंदे पहुँचकर माता को धोक लगा कर अपने परिवार की उस हाली की कामना की पूरे भारत वर्स में बसे हुए लोग अपनी कुल देवी माता के दर्सनाग यहां आते हैं तथा साल में जाग जडूले भी करते हैं मंदिर के पुजारी लक्षमन सर्मा ने पताया की बुदुर्गों की अनुसार चामूंडा माता देवी का प्राचिन मंदिर खंडेटा के पक्षमी में खंडेश्वर नाम का परशिद सिवाल्य का मंदिर था उसी सिवाल्य के मंदिर में चामूंडा माता का एक छोटा मंदिर था उस मंदिर के आसपास सम्चान थे सम्चान होने पर मुर्दों को वहां जलाया जलता था एक दिन चामुडा माता पुजारी के सुपन में आई और कहा की मुझे यहां मुर्दे जलने की दुर्गत आती है तुम मुझे इस सामने वाली पहाडी पर स्तापित करवाओ वहां मैं मंदिर कैसे बना पाऊँगा तो माता जी ने कहा की तुम तो पहाड पर एक चुने की पराग वै एक जल क्या मटका लेकर चले जाना इसके बाद पुजारी ने सपने के अनुशार किया और एक पराग चुना वै एक पानी के मटके से बना पच्चिन परवत पर चाहुडा माता का मंदिर बनकर तयार हो गया था जो आज जन जन की आस्ता का गिंदर है यहां बारह माहे पूरे भारदवर्द से अपनी कुल देवी के दशनात और जाज़डूलों के लिए आते हैं मंदिर में पहले मनत पूरी होने पर लोग पसु बली चड़ाते थे मगर अब इस परिशत में बली चड़ाने सराव आधी पर पावंदी लगा दी गई है इस से सरदालू खासकर महला सरदालू भी बिना किसी संकोच दर के मंदिर में पूरी है